साथियों भाजपा की NDA की डबल इंजिन की सरकार मुल्क सुभीदाओं से लेकर विकास की आकांख्षाओं तक असम को आगे बढ़ाने में जुटी है आज असम के हर हिसे में रहने वाले गरीब परिवारों तक को LPG गैस कनेक्शन मिल चुके हैं उनको दुए से मुक्ति मिली है असम में LPG कवरेज जो पांच साल पहले पचास प्रतिशत से भी कम थी वो आज करीब करीब सत प्रतिशत होने को है इसी तरह बिजली और टॉयलेट की सुविदावी असम के गरीब से गरीब तक पहुचाने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने एंडिये की सरकार ने बिन रात महनत की है आज आईशमान भारत योजना के तहट असम के लाखों परिवारों को पांच लाख रुपिये के मुप्त इलाज की सुविदा से जोड़ा जा चुका है इसी योजना के तहट असम के गाउं गाउं में आदुनिक हिल्स और वेलनेस सेंटर बनाने के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं कोशिज ये भी है कि असम की हर तीन लोग सबासिटों के बीच एक मेडिकल कॉलेज बनाया जाए पांच सालों में आठ मेडिकल कॉलेज यहां बन चुके हैं इनमें लखिमपूर और बिश्वनाद चरियाली के मेडिकल कॉलेज भी शामील है इससे आपको बहतर इलाज भी मिलेगा और मेडिकल की नर्सिंग की पढ़ाई करने वाली वाओं को भी बहतर आउसर मिलेगे भाई और बहनों असम में गरीबों के लिए प्रदान मंत्री आवाज योजना के सहत साड़े पांच लाग से जादा आवाज श्विकृत किये गए हैं इन में से अनेक लाबार्तियों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है वास्वस्तर है उनको भी जरूर अपना पक का घर मिलेगा ये मेरा सपना है जब देश आजादी के 75 साल मनाएगा तब हिंदुस्तान का कोई गरीब पक्की छट के विना नहीं होगा इसके लिए हम काम कर रहे हैं हमारा प्रयास है कि बहुत जल्द हर गरीब को अपनी पक्की छट मिले किसी को भी घर के लिए तरसना न पड़े विशेश रुप से जो टी गार्डन में रहने वाले हमारे साथी है उन तक ये मूल सुविदाएं जल्द से जल्द और तेजी से तेजी से पहुचाई जाए इसके लिए हर संभव कोशिश की जा रही है भाई और बहनों गाओं में सडकों की स्थिती को बहतर बनाने में हमारी डबल इंजिन की सरकार दो गुली सक्ती से काम कर रही है पात साल पहले तक असम में करीब 13,000 किलोमिटर ग्रामी सडकों का निर्माड हुआ था यानि सत्तर साल में याद रखिये याद रखोगे याद रखोगे सत्तर साल में 13,000 किलोमिटर बीते पात साल में हमने इससे भी ज़्यादा यानि करीब 15,000 किलोमिटर नई ग्रामिड सडके असम में बढ़ाई इसमें लखिमपुर जिले में ही लगबाद 700 किलोमिटर नई सडके बनी है इसी तरह असम में सेंकलो किलोमिटर के नए हाइवे बने है पुराने हाइवे का चौड़ी करण किया गया है इस वर्ष के केंद्रिय बजेट में असम के नेशनल हाइवे इंफा सेक्टर के लिए बहुत बड़ी भुद्धी की गई है